आज मैं आप लोगों के फेवरेट यूट्यूबर्स की काफी सारी news लेके आया हूं। सबसे पहले news की तरफ चलते हैं, वो है flying beast की तरफ से। तो flying beast ने वो चीज़ क्लियर कर दी है, काफी लोग समझ रहे थे कि देश का धोनी खत्म हो चुका है और जो चीज़ सच्चाई भी है, लेकिन कई लोगों को ऐसा लग रहा था कि देश का धोनी अभी भी चल रहा है और आप लोगों ने क्या साइकिलिंग छोड़ दिया, क्विट कर दिया देश का धोनी। तो उन्होंने बताया कि देश के धोनी के अंदर उनके कई सारे पैसे लगे हैं, जो प्रोजेक्ट बन के आने में तीन महीने तक का टाइम लग सकता है और वो एक अच्छा प्रोजेक्ट उसे बनाने की सोच रहे हैं क्योंकि उसके अंदर उनका काफी ज्यादा पैसा, टाइम और एफर्ट्स गए हुए हैं, जिसके चलते उनकी ट्रिप तो कंप्लीट हो चुकी है देश के धोनी की चेन्नई तक की। उसके बाद वो और भी कई जगह होके आए हैं और अभी वो फैमिली के साथ ट्रिप पे गए हैं। और वहीं पे धोनी की बात कर लेते हैं अब। तो धोनी ने ये चीज़ क्लियर करी है कि अभी उनके पास आठ से नौ महीने का टाइम है, जिसके अंदर वो डिसाइड कर सकते हैं उन्हें अगली बार खेलना है नहीं खेलना। मतलब फिलहाल तो अभी ये चीज़ क्लियर है कि वो अभी गेम को क्विट नहीं कर रहे, मतलब I P L को नहीं छोड़ेंगे, वो अगले साल भी हम लोगों को खेलते हुए देखने को मिल जाएंगे। और आखिर ऐसा क्या होगा जिसके चलते gamer fleet इतने ज़्यादा नाराज हो चुके हैं कई लोगों से जो उनकी क्लिप को यूज़ करते हैं, आप लोग खुद देख लो।
आज मैंने एक चीज देखी है और मैं ये सबको, ये मैं एक नोटिस छपवा देना चाहता हूँ, जो भी मेरे थंबनेल लगाते हुए फ्लाइंग फ्लाइंग इन ऐसे डाल रहा है भाई, इज्जत से कह रहे हैं, देखो बंद कर दो, नहीं तो भाई जहाँ पे फ्लीट आर्मी प्यार देती है भाई, अभी भेज दिया ना भाई तो गाली भी बकेगी, इतना याद रखना। तो इसलिए इज्जत से कह रहे हैं मत करो भाई, म, मत फेक फेक news मत करो भाई। लोग मेरी वीडियो काट काट के अपने चैनल पर डालते हैं और फिर पैसा कमाते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। पर अगर तुम फ्रॉड बन रहे हो, गलती गलत चीज़ दिखा रहे हो, लोगों को धोखे में रख रहे हो, तो फिर देख लो भाई तुम।
अगली Update है क्रेजी दीप की तरफ से। तो क्रेजी दीप का मैंने आप लोगों को बताया ही था, उन्होंने लिख रखा था कि ट्वीट करके कि अगर आर सी बी नहीं जीतती तो मैं अपने चैनल को डिलीट कर दूंगा, और आर सी बी निकल चुकी है, जिसके चलते काफी लोगों ने बोला होगा आप चैनल डिलीट कर दो, लेकिन उस पर उन्होंने ये चीज बताई, आप खुद सुन लो।
भाई इस बार धोनी का लास्ट है तो उसको जिताना है इन लोगों को, ये सब फिक्स है। हम्म मैं तो देखता भी नहीं हूँ, और तू तू मेरी आईडी से ना भाई कुछ भी ट्वीट मत करा कर, हैं ठीक है भाई, मैं जा रहा।
टोटल गेमिंग ने बोला था वो अपना फेस रिवील कर देंगे, लेकिन कुछ ऐसा हुआ जिसके चलते वो नहीं कर पाए। मैं ज़्यादा उस डेप्थ में नहीं जाना चाहूँगा क्योंकि सबको पता ही है। उसके बाद नियॉन मैन ने उनसे पूछा कि हम लोगों को ज़्यादा वेट करना पड़ेगा, तो टोटल गेमिंग ने ये चीज़ बोल दी है कि नहीं, मैं सोच रहा हूँ इस साल में अपना फेस रिवील कर ही दूँ, तो शायद हम लोगों को काफ़ी जल्दी उनका फेस रिवील होता हुआ भी देखने को मिल जाएगा। साइंस एंड फन के बारे में तो आप लोगों ने देखा ही होगा, इनकी रील्स काफ़ी ज़्यादा रीच लेती है, इवन इनकी वीडियोस भी काफ़ी ज़्यादा वायरल जाती है, जिसके चलते इनका कल पॉडकास्ट आया था realhit चैनल पे, जहां पर इन्होंने कई सारे टॉपिक के बारे में बात करी। लेकिन वहां पे जो एक मुद्दा काफ़ी ज़्यादा था वो ये था कि किस तरीके से हमारे एजुकेशन सिस्टम के अंदर कई सारी चीज़ें पैसों पर डिपेंडेंट है, आप खुद देखो।
लेकिन ऑनलाइन में ना, या जो बहुत बड़े बड़े बहुत बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं, मतलब कभी आप कोटा जाओ आपको समझ में आएगा। मैं आप कभी रोड पे निकलोगे तो वहाँ पे आपको ना सिर्फ बच्चे नजर आएंगे, मतलब बच्चे ही, हॉस्टल बच्चे ही सब। तो वहाँ पे मैंने सुना है कि लोग रैंक्स खरीद लेते हैं। मैंने अभी एक हाल ही में बंदे के साथ बैठा हुआ था, वो मुझे कुछ प्रूफ दिखा रहा था व्हाट्सएप पे कि यू पी एस सी की भी रैंक्स बिकती हैं।
भाई ये कितना क्रेजी है भाई यार, क्या।
मतलब सर यू पी एस सी एक ऐसा एक ऐसा एग्जाम है जहाँ कितना ट्रस्ट है, मतलब वो देश की सर्विस करने जा रहा है। सर एस एस सी भी तो देश की सर्विस ही है ना, तो वहाँ की भी रैंक्स बिक रही है। तो आप देखो सर, ये ना सभी का नेगेटिव इंपैक्ट है। एडटेक से लोगों का विश्वास उठ जाएगा सर। सर दो प्रकार के फ्रॉड होते हैं, एक होता है कि बच्चा पढ़ा कहीं और से और किसी और ने कहा कि हम आपको इतना पैसा देंगे, रैंक वन हमें दे दो। सर ये तो मुझे लगा कि हो ही रहा है नॉर्मल है। सर मेरे को हाल ही में पता चला और ये सुन के मैं बड़ा हैरान हुआ कि सर जो टेस्ट एजेंसीज होती है उनसे पहले टाई अप हो जाता है कि ये बच्चा हमारा आके एग्जाम देगा और आपको इसकी ये रैंक देनी है, इतने मार्क्स देने ही देने हैं।
और ये टाइप करते हैं यूनिवर्सिटीज कॉलेज वाले।
कॉलेज वाले, इंस्टीट्यूट्स वाले। और सर मतलब जो लोग टाइप करते हैं वो उनका इतना खतरनाक स्केल पर टाइप चल रहा है, जब कोई और टाइप करना चाहता है तो वह कहते हैं कि नहीं सर ये रैंक तो नहीं मिलेगी, ये रैंक तो उनकी है सर।
पैसा कितना इन्वॉल्व है, मतलब एक आइडिया अगर आप दे पाओ।
सर अभी एस एस सी वाला कंट्रोवर्सी मुझे पता नहीं वो सच है कि नहीं, पर उसमें ऐसा बोला गया था कि पंद्रह लाख जो है उसको दिए गए थे, एक थार ऑफर की गई थी।
ये ले, ये तो भाई दहेज से भी ज्यादा सिस्टम चल रहा है।
ये तो अलग ही।
और सर मतलब मुझे लगता है कि एस एस सी की रैंक पंद्रह लाख में बिक गई सर, मतलब ये तो बहुत कम है सर।
वहीं पे हम अपने लास्ट Update की तरफ चलते हैं जो कि है Paras Thakral के रिगार्डिंग। आप लोग इनके बारे में तो जानते होंगे, काफी ज्यादा पॉपुलर यूट्यूबर हैं ये भी, जिसके चलते काफी लोगों ने इनका नाम सुना ही होगा और कंटेंट भी देखा ही होगा एक ना एक बारी। तो हाल ही के अंदर क्या चीज हुई है इन दोनों के बीच में, जो मियाँ बीवी है इनके बीच में थोड़ी सी मुठभेड़ चल रही है और बच्चों को लेकर इनके बीच में थोड़ी सी लड़ाई भी हो गई थी। आप लोग देखो जब स्नेहा ने इंस्टाग्राम पे स्टोरीज डाली है और इन्होंने खाली ये बोला था कि मेरे को अपने बच्चे से मिलना है, लेकिन फिर ऐसा क्या हो गया जिसके चलते जो पारस है वो इतने ज्यादा भड़क गए थे। आप लोग देखो।
तो गाइज मुझे अभी अभी जो है वो जान से मारने की, गोली मारने की धमकी दी है और कल को मुझे अगर कुछ भी होता है तो उसका जिम्मेदार मेरा पति और उसका परिवार होगा। और क्यों धमकी दी है? क्योंकि मैंने अपने बच्चे को मांग लिया सिर्फ इसीलिए। और मैं यूट्यूब पे कुछ भी पोस्ट नहीं कर सकती, क्यों? क्योंकि उन उन्होंने मेरा चैनल से लेके हर चीज़ हैक कर ली है। मेरे पास कुछ भी नहीं है, मेरे पास सिर्फ ये इंस्टाग्राम है और मुझे नहीं पता ये वीडियो कब तक रहेगी। तो मैं आपको अपनी अगली स्टोरी में दिखा रही हूँ कि उन्होंने कैसे धमकी दिया, हर चीज़ का प्रूफ है मेरे पास।
अब इसके ऊपर पारस ने कल खुद एक वीडियो बना के डाली जिसके अंदर उन्होंने ये चीज़ बताई कि आप लोगों को पता ही है कि स्नेहा ने कितना बच्चे का ध्यान रखा है कितना नहीं रखा, मेरे मम्मी पापा ने हार्दिक को पाला है और इसी के चलते मैं अब ये चाहता हूँ कि हार्दिक मेरे पास रहे और जो स्नेहा करना चाह रही है उसके चलते हार्दिक के लिए फ्यूचर में वो चीज़ सही नहीं रहेगी, जिसके चलते वो ये चीज़ कह रहे हैं कि हार्दिक मेरे पास ज़्यादा सही रहेगा।